से बिहारी लोग था न उस पर जय पटार जो है कस ये तगार हो गया कस्सी वो हो गया जय पटार चला रहा था शरीर पे मूड़ी पे चला रहा है, गर्दन पे चला रहा है, पेट पे चला रहा है, जय पटार मार रहा था।
अच्छा, ये बताइए, देख रहे हैं Mobilereporter, और आज आपको हम जिस जगह पे है, ये पुल हमारे आसपास देखिए पुल दिख रहा है। ये पुल है कोठराम और तेनुआ, सॉरी कोठराम और पुनाच के बीच में कमला नदी पे बना हुआ ये पुल है। और अभी हम लोग निकले हैं जो हमारे कुछ बिहारी भाइयों चेन्नई में रहते हैं, तमिलनाडु में। लेकिन एक कहावत है, जो लोग अपने ही घर में सुरक्षित नहीं है तो कहाँ जाए। ये चीज हम सवाल इसके लिए कह रहे हैं, जो इंडिया में लोग अपने ही देश में लोग सुरक्षित नहीं है, अपने ही देश में अपनों को कुछ राजनेता ने अपनी राजनीति रोटी सेकने के चक्कर में ऐसी विवाद फैला दिया है। पहले उठा था गुजरात में, फिर हुआ महाराष्ट्र में, और अब हो रहा है चेन्नई तमिलनाडु में। आखिर फिर बंगाल में भी हुआ था। आखिर ये क्यों हो रहा है ऐसा? क्यों हर जगह हमारे बिहार वासियों को, बिहारी भाइयों को मार पीट के भगाया जाता है, गाली गलौज दिया जाता है, उनको बोला जाता है तुम अपने देश राज्य में जाओ। आखिर क्यों? क्या हमें एक राज्य से दूसरे राज्य जाने में वीजा लगेगा? हमें एक राज्य से दूसरे राज्य में काम करने नहीं दिया जाएगा? आखिर इसमें किसका कमी है? हम मान रहे हैं मौजूदा सरकार की कमी है। जो हमारी सरकार अगर हमें बिहार में रोजगार दे, बिहार में अगर हमें रोजगार की गारंटी तो ले लेते हैं, लेकिन उनकी कागज पे चलता है। अगर हमारे बिहार में रोजगार दे तो हम क्यों जाए दूसरे जगह मरने के लिए, क्यों जाए हम दूसरे जगह किसी की नौकरी करने के लिए, किसी गुलामी करने के लिए। लेकिन हमारी सरकार जो है निकम्मी सरकार है, जो कि हमारे हर बार हमारे भाइयों को, बिहारी भाइयों को ठगा जा रहा है। बार बार यही कहा जा रहा है हम जॉब देंगे, हम नौकरी देंगे। कोरोना काल में इन्होंने अनाउंस किया था जो कोई भी कहीं नहीं जाएगा, हम अपने बिहार में हम अपने बिहार भाइयों, बिहारी भाइयों को नौकरी देंगे, जॉब देंगे। लेकिन आखिर क्यों नहीं अभी तक मिला? बड़े बड़े कल कारखाने बंद पड़े हुए हैं, बड़े बड़े फैक्ट्री बंद पड़े हुए हैं। अगर इसको अगर चालू करा दे हमारे बिहार सरकार तो कितने की रोजगार मिल जाएगी, कितने को यहाँ पे जीविका मिल जाएगा, उपार्जन करेगा, क्यों जाएगा बाहर? ये चेन्नई से आए, तमिलनाडु से आए हैं, इनसे ही पूछना चाह रहे हैं हम जो आखिर क्यों आए हैं ये, ऐसा हमारे बिहारी भाइयों के साथ क्यों हुआ, क्या घटना घटा, उसकी जानकारी आपको देंगे। उसके बाद फिर हम माननीय मुख्यमंत्री जी से, माननीय उप मुख्यमंत्री जी तेजस्वी जी से पूछना चाह रहे हैं जो आखिर आप लोग चुप क्यों बैठे हुए हैं? क्या जब लाखों हजारों बिहारी भाइयों को कत्ल कर दिया जाएगा तब आपकी प्रशासन और आपका नींद खुलेगा? आखिर क्यों ऐसा हो रहा है और ये क्यों हो रहा है हमारे बिहारी भाइयों के साथ? इसकी जवाब आपको देना पड़ेगा।
और सुनिए, किसी माध्यम से अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं, आप वहां जाके पता कीजिए, वहां टीम भेजवाइए जो ऐसा क्यों हो रहा है। काफी सारे ऐसे बाद क्या हुआ, आप लोग वहां से चले आए?
उसके बाद वहाँ होने के बाद पूरा घटना मैं वहाँ से भाग आया।
अच्छा।
उन लोग को मैं सोचा अगर मैं भी रहूँगा तो मेरे साथ भी कर सकता है, तो मैं वहाँ से हट गया।
हाँ हाँ,
फिर लोकल ट्रेन पकड़ के किसी तरह वहाँ से निकल पड़ा। फिर चेंज करते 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 आया हूँ।
यहाँ आए।
हाँ सर।
अच्छा, आप जो यहाँ आए हो तो आपके पास पैसा या कुछ दिक्कत रास्ता में कहीं?
रास्ता में सर यही था, पैसा नहीं था, फ़ोन पे था लेकिन पैसा नहीं था, तो भूखे प्यासे तो ऐसे आया हूँ।
जी
टीटी वाले पकड़ी पकड़ा भी था, तो वो भी ले गया था, तो कैसे करके वो भी छोड़ दिया, बोला कि पैसा तो है नहीं। तो आते आते जो मोबाइल में वीडियो बना रखा था, मैं सोचा जाता हूँ घर पे दिखाऊँगा और किसी को बताऊँगा, तो मोबाइल मेरा रास्ता में गिर गया कि किसी ने निकाल लिया, वो पता नहीं हमको।
जी, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम अमित हुआ है सर।
किस गांव का रहने वाले हैं आप?
जी सर, चतरा के रहने वाला हूँ।
चतरा का रहने वाले हैं।
हम्म।
ये दरभंगा जिला में पड़ता है, बिरौल थाना में पड़ता है चतरा गांव।
हाँ सर। हाँ सर।
जी, आप आ कहाँ से रहे हैं?
आ रहे हैं इधर चेन्नई के आसपास से सर।
चेन्नई से।
हाँ सर।
अभी आप कैसे आए वहाँ से?
वहाँ से सर ट्रेन से ही आए हैं, बिना टिकट का आए थे, कैसे कैसे करके वहाँ से आए हैं।
जी जी।
हाँ।
आपने जो वहाँ काम किए, वहाँ से आए, तो जब ये समस्या सुने हैं आप तो वहाँ से भाग के आए हैं, भाग के ही आए हैं। आपके पास पेमेंट मिला, कुछ पैसा वैसा दिया कि नहीं आपका वहाँ जो काम कर रहे थे?
वहाँ तो पेमेंट मैं ले लिया था सर।
हाँ,
जब आ रहे थे ना तो स्टेशन पर ऐसे घटना हो रहा था, आंखों से देखा सर।
आप देखे अपने आंखों से क्या घटना हुआ था?
घटना ये हुआ था, जैसे बिहारी लोग था ना, उस पर जय पटार जो है कस ये तगार हो गया, कस्सी वो हो गया, जय पटार चला रहा था शरीर पे, मूड़ी पे चला रहा है, गर्दन पे चला रहा है, पेट पे चला रहा है, जय पटार मार रहा था।
अच्छा अच्छा, ये बताइए ये समस्या उठा कैसे?
ये उठा सर, हम जैसे निकले, देख रहा हूँ मारा पीटी हो रहा है, तो मैं भी वीडियो बनाने लगा।
हाँ।
वीडियो बना के फिर मैं सोचा कि मैं भी तो हूँ उसी टाइप का, बिहार के तो हूँ, मैं भी थोड़ा छुप के हट जाता हूँ यहाँ से, नहीं तो मेरे साथ।
हाँ। नहीं नहीं, ये जो मारपीट की जो घटना घट रही है, ये क्यों घट रही है? वो लोग का क्या कहना है, क्या मांग है वो लोग का?
उन लोग का ये मांग है, जैसे हम लोग उधर काम करने जाते हैं तो उन लोग सोचता है यह सब बिहारी है, इन लोग को जो है यहाँ से मार के भगाते हैं, यही है सर।
अच्छा जी हाँ, माननीय मुख्यमंत्री जी सुन रहे हैं, इनका कहना इस बच्चे की क्या कसूर, इस गरीब आदमी की क्या कसूर, बताइए आप। अगर आप हमारे बिहार में रोजगार देंगे तो ये क्यों जाएंगे बाहर करने के लिए नौकरी? क्यों नहीं आप रोजगार दे रहे हैं? आप भी अपनी राजनीति रोटी रोटी सेकने के चक्कर में है। अगर आप रोजगार देते, आज कल कारखाना चालू होता तो ये लोग बाहर नहीं जाते। इनका यही कहना है, तमिलनाडु वाले सीधा बोल रहा है, तुम बिहारी हो, तुम लोग अपने बिहार में जाके काम करो। फिर हमारे बिहार में दूसरे राज्य के आदमी क्यों काम करे? हमारे बिहारी भाइयों क्यों ना काम करे जो दूसरे राज्य के आदमी काम करेगा?
सरकार हमको बिहार में काम दे तो हम बाहर क्यों जाए काम करने।
देखिए इनका क्या गलती है, ये गरीब मजदूर भूखा प्यासा आज चेन्नई से भाग के यहाँ आया अपनी जान बचाने के लिए। क्यों? हमारे मुख्यमंत्री जी आपसे आग्रह कर रहे हैं, इस समस्या को देखिए, ये बहुत बड़ी बात है और कहीं होते होते पूरे चेन्नई में ये तुल पकड़ रहा है। इससे पहले समय रहते हुए आप जांच टीम भेज के कोई तरह से बिहारी भाइयों को वहां से निकलवाइए, नहीं तो ये बहुत भारी पड़ जाएगा सर और ये बहुत बड़ा मुद्दा उठ जाएगा। इसके लिए हम आपसे आग्रह कर रहे हैं जो इसको कोई तरह से पकड़िए, इस चीज़ को देखिए आखिर क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों इस तरह की घटना हो रहा है। धन्यवाद। और आगे आपको और फिर मिलाएंगे हम। और आप कहाँ पर काम कर रहे थे चेन्नई में, किस क्या काम कर रहे थे आप?
सर वहाँ रोड लाइन के कंस्ट्रक्शन लाइन का काम चल। हाँ सर।
उसी में आप लोग दिहाड़ी मजदूरी कर रहे थे?
हाँ सर, वहाँ मैं गाड़ी चला रहा था सर।
देखिए हमारे बिहारी भाइयों इतना ईमानदारी से काम करते हैं और इतने अच्छे ढंग से काम करते हैं, जीतोड़ मेहनत करते हैं। अगर बिहारी कोना कोना तक नहीं पहुंचा होता तो भूखे मर जाते तमाम देशवासियों। बिहारी कहाँ नहीं है, कहाँ नहीं है, देश की बात छोड़िए विदेश तक में बिहारी पहुंचा है। बड़े बड़े आईएएस आईपीएस को जन्म देता है बिहारी, बड़े बड़े इंजीनियर को जन्म देता है बिहारी, और उसके बाद उस बिहारी भाइयों के साथ इस तरह की घटना हो रहा है, आखिर क्यों हो रहा है? अगर हमारे बिहारी भाइयों बड़े बड़े इंजीनियर, बड़े बड़े बिजनेसमैन है, बड़े बड़े आईपीएस आईएएस है, अगर सारे के सारे अगर छोड़ दे काम करना, बोले हम अपने बिहार में रहेंगे, तो देश भूखा मर जाएगा, पूरा विश्व भूखा मर जाएगा। और उसके बावजूद हमारे बिहार वासियों के साथ इस तरह की राजनीति होता है, गंदी राजनीति के तहत शिकार किया जाता है। बार बार बिहारियों के साथ क्यों ऐसा होता है? पूछ रहे हम अपने राज्य के मुखिया से, हम अपने राज्य के मुख्यमंत्री से, हम पूछ रहे हम अपने प्रधानमंत्री से, जो ऐसा क्यों बिहारी के साथ हो रहा है? क्या आप लोग राजनीति करते हैं? वोट के टाइम आता है, इलेक्शन का टाइम आता है, तो आप क्या ये बिहारियों पर हमला करवाते हैं, चाहे वो कोई भी राजनीति पार्टी का हो? क्या आप लोग का यही अच्छा है? इसमें विचार करना चाहिए। सारे सर्वदलीय को बैठक होना चाहिए, सर्व, सारे सर्वदलीय राजनीति पार्टी बैठक करके और इस समस्या को दूर करे जो आखिर बार बार बिहारी के साथ ऐसा क्यों हो रहा है। नहीं तो बिहारी जब अपने पे आ जाएंगे तो एक कहावत आपने सुने थे, एक बिहारी सौ पे भारी। अगर हकीकत में अगर ये अपने रूप पे आ जाए तो समझ जाइए बहुत बड़ी हंगामा हो जाएगी पूरे विश्व में। इसके लिए बोल रहे हैं, अभी भी समय रहते हुए राजनेता को बोल रहे हैं सावधान।